Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज का हमारा टॉपिक है redmi 8A network problem और Bluetooth Wi-Fi. तो मेरा ये समझाने का मतलब रहता है गाइस कि ऐसी वीडियो यूट्यूब पे ना रहे, क्योंकि मैं इसमें अपने एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ आपके साथ। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक के हमारा यूट्यूब चैनल Subscribe नहीं किया हुआ तो चैनल जल्द से जल्द Subscribe कर ले। तो सबसे पहले हमारा टॉपिक लेते हैं network का। तो अगर आपके फ़ोन में network नहीं आ रहा है तो कई बार क्या सिचुएशन होती है हमारे केस में, अगर आपका फ़ोन लिक्विड डैमेज है तो आपको ये सब ट्रैकें चेक करनी ही पड़ती है गाइस, क्योंकि ट्रैकें चेक इसलिए करनी पड़ती है, मान लो एक कैपेसिटर वगैरह कुछ भी शॉर्ट हो जाए तो हमारा network नहीं आएगा, क्योंकि आपको वीसीसी की पूरी लाइनें चेक कर लेनी है, कुछ शॉर्टिंग कहीं तो नहीं है, कैपेसिटर कुछ छोटे छोटे कहीं है, कैपेसिटर शॉर्ट तो नहीं है, इसकी वजह से भी कई बार network नहीं आता है। तो ये सब चीज़ें आपको चेक कर लेनी है। तो सबसे पहले आपका सब कुछ ओके रहा तो ये आप ये ये देख लीजिए, यहाँ पे एक एंटीने के लिए एक कंपोनेंट लगा है छोटा सा, मैं इधर दिखा देता हूँ। एंटीने के लिए यहाँ एक छोटा कंपोनेंट लगा है, तो ये कंपोनेंट आप चेक कर लीजिए, या तो यहाँ से जंपर उठा के आप जंपर चक्री पूरी बना के जंपर मार के ही चेक कर लीजिए आप कनेक्टर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सबसे पहले तो एंटीना ही चेक करना है हमें, उसके बाद ही आगे बढ़ना है। उसके बाद सेकंड टॉपिक आता है हमारा डब्ल्यू टी आर। कई बार ये डब्ल्यू टी आर वोल्टेज नहीं बना पाता है तो उसके कारण भी कई बार network नहीं आता है। और सबसे आखिरी तो ये जो अपनी जो two G three G band वाली आई सी है, ये बहुत कम ख़राब होती है गाइस, इसको तो आपको छेड़ना ही नहीं है। ये आई सी बहुत ही कम रेयर केस में ख़राब होती है, बहुत ही कम ख़राब होती है। तो सबसे ज़्यादा ख़राब होने वाली आईसी हमारी एक डब्ल्यू टी आर है और दूसरी है फोर जी बैंड आईसी। और ये भी ख़राब नहीं होती, कई बार इसे हिट मार दो, इसको हल्की हिट मार दो और ये पर आ जाता है, नहीं तो अदरवाइज़ आपको ये सब चेक कर लेना है कहीं लिक्विड वगैरह तो नहीं है। जैसे ये भी एक network के network को पावर देती है आईसी, ये आईसी भी आपको देख चेक कर लेनी है शील्ड उतार के, यहाँ पे कहीं पानी तो नहीं है। वैसे ये आईसी में पानी नहीं घुसता है क्योंकि इसकी जो शील्ड है बहुत ज़्यादा पैक रहती है और इसमें भी पानी नहीं घुसता है, ये भी शील्ड पूरी चारों तरफ से वाटर प्रूफ का ही काम करती है। तो बस network के लिए आज के लिए इतना ही था। अब Wi-Fi Bluetooth सेक्शन पर आ जाते हैं। Wi-Fi Bluetooth का सेक्शन ऐसा है, कई बार हमारी ये आईसी ख़राब हो जाती है, या कई बार शील्ड निकालने में कंपोनेंट निकल जाते हैं या कुछ हो जाते हैं, तो आप देख सकते हैं बोर्ड में आप आईसी के डॉट भी देख सकते हैं क्या किधर है, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको ये जो Wi-Fi आईसी है, Wi-Fi Bluetooth जीपीएस ये सभी में काम कर रही है और इसके कुछ कनेक्शन हमारे डब्ल्यू टी आर में गए, एक लाइन डब्ल्यू टी आर में गई हुई है। तो ये अगर ये लाइन भी डब्ल्यू टी आर से नहीं आ रही है तो भी इस केस में हमारा Wi-Fi Bluetooth जीपीएस काम नहीं करेगा। तो ये इस तरीके से इसके वोल्टेज वगैरह आप सब चेक कर सकते हो। और एक लाइन सीपीयू में जा रही है, अगर ये लाइन भी सीपीयू में नहीं जा रही है या तो ये कंपोनेंट ख़राब हुआ है, ये वाली आईसी ख़राब हुई है, तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम देता है। तो बस आज के लिए गाइस इतना ही था। अब मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक के आपने हमारा यूट्यूब चैनल Subscribe नहीं किया हुआ तो चैनल जल्द से जल्द Subscribe कर ले और साथ ही साथ बेल आइकॉन जरूर दबा दे। तो चलिए अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye.